नेता आता है तो उससे सिर्फ एक सवाल कीजिए कि हमारे गांव में, हमारे प्रदेश में, हमारे प्रखंड में, हमारे जिले में, हमारे अनुमंडल में जो उद्योग धंधे लगाएगा उसी को हम वोट करेंगे। जात के नाम पर हम वोट नहीं देंगे। जात के नाम पर हम सिर्फ अपनी बेटी बहन की जात में शादी कर सकते हैं। गरीब लोगों के पैसे के साथ कैसे खिलवाड़ किया गया, उन लोगों के साथ कैसे वादा खिलाफी की गई, कैसे विश्वासघात किया गया कि एक साल बीतने को है और इन लोगों ने दावा और वादा किया था कि छः महीना में सारे सारे लोगों को जिनका भी जो भी निवेशक है Sahara India में जिन लोगों ने भी निवेश किया है सभी लोगों का पैसा छः महीना के अंदर वापस कर दिया जाएगा। लेकिन एक साल बीतने को है और इन लोगों ने अभी तक कोई भी पैसा वापस नहीं किया है। क्या आपके माथे पर चुतिया लिखा हुआ है? आप देखेंगे आईने में तो अब आपको पता चलेगा कि आपके माथे पे ना तो चुतिया लिखा हुआ है ना ही बेवकूफ़ लिखा हुआ है। लेकिन ये सारी पार्टियां आपको बनाने का भरसक प्रयास करती है। तेजस्वी यादव की जनसभा में, जन विश्वास यात्रा में जिस प्रकार की लाखों लोगों की भीड़ उमड़ रही है, अगर यह चुनाव में वोट में परिवर्तित हो जाता है तो साल 2025 में तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। वहीं bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और पूर्व में लालू प्रसाद यादव के विचारधारा से उत्पत्ति हुए और वर्तमान में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सह bihar के उप मुख्यमंत्री Samrat Chaudhary और नीतीश कुमार के झांसे में अगर bihar की जनता अगर आ जाती है, जो लॉलीपॉप दिखाया गया है पचास हजार, एक लाख और पचास हजार का, यानी कि दो दो लाख रुपए में लोगों को खरीदने की कोशिश जो की जा रही है, और ये पैसा खरीदने की ऐसी कोशिश जिसमें पैसा भी आपको नहीं मिलना है और आपको खरीद भी लिया जाएगा, यानी कि उसकी कीमत भी नहीं चुकाई जाएगी और आपको खरीद भी लिया जाएगा। ऐसी जो साजिशें रची जा रही है जिसके बारे में आज हम तमाम खुलासे करने जा रहे हैं। और अगर आप बिहारी हैं, अगर आप bihar के रहने वाले हैं, तब आपको यह वीडियो अंत तक देखना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा, क्योंकि आज हम बिहारियों की बात करने वाले हैं, उस बिहारी की जो कि बाहर जा कर के मजदूरी करता है, बाल बच्चा समेत जो है गाली बात भी सुनता है, यानी कि काम भी करता है, गाली बात भी सुनता है, और उसके बाद जो है bihar में जात के नाम पर, भात के नाम पर वोट देने चला आता है। और उन बिहारियों को ये वीडियो अंत तक देखना इसलिए जरूरी है ताकि उनकी अगली पीढ़ी को कहीं दिल्ली या पंजाब या ढाका जा कर के मतलब ठेला रिक्शा चलाना न पड़े। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन तमाम लोग को सहृदय धन्यवाद। और वापस आते हैं अपनी खबर पर। दरअसल बिहारी जो है दिन प्रतिदिन गरीब होते चला जा रहा है।
मजदूर पर मजदूर पैदा कर रहा है, लेकिन इन गरीबों का जो मसीहा बनते हैं, जो इनकी गरीबी दूर करने चलते हैं, वो नेता लोग जो है करोड़पति बन जाते हैं और अरबपति बन जाते हैं। और आज इसी मुद्दे पर हम पाँच से आठ मिनट बात करेंगे। ये आपके भविष्य की बात है कि आपका भविष्य, फ्यूचर कैसे ब्राइट हो सकता है, कैसे सुधर सकता है, और इस वीडियो को देखना आपको अंत तक बेहद ही ज़्यादा जरूरी है। अब आते हैं मुद्दे पर। दरअसल आपको बताते चले कि bihar सरकार ने एक udyami yojana, laghu udyami yojana लॉन्च की है और इसके तहत सरकार का कहना है कि हम चौरानवे लाख गरीब परिवारों को दो-दो लाख रुपए की आर्थिक मदद देने जा रहे हैं और ये पैसा एक तरीके से कहिए कि फ्री में मिलने जा रहा है, फुल्ली सब्सिडी है और ये पैसा सरकार को आपको वापस नहीं करना है। लेकिन इसमें जुमलेबाजी जरा देख लीजिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अधिकतर योजनाएं जुमलेबाजी ही साबित होती है और जिसको मिलना चाहिए उसको इसका लाभ ही नहीं मिल पाता है और कागज पर ये लोग करोड़पति बना देते हैं। अब सबसे पहले laghu udyami yojana की बात जान लीजिए कि दो-दो लाख रुपया देकर लोगों को खरीदने की कोशिश की जा रही है। आखिर ये laghu udyami yojana क्या है, लोगों को खरीदने की कोशिश कैसे की जा रही है, यानी कि आपको पैसा भी नहीं दिया जाएगा और आपको खरीद भी लिया जाएगा, कभी जात के नाम पर तो कभी दारू के नाम पर तो कभी मुर्गा के नाम पर। और वही इस योजना का आखिर खुलासा हम करने जा रहे हैं। आपको बताते चले कि सरकार का कहना है कि इसके लिए पात्रता क्या है वो जानिए कि दो लाख रुपया उन्हीं को फायदा मिलेगा, उन्हीं को मिलेगा जिनकी इनकम छह हजार रुपया से कम है। तो आजकल बताइए कि वो कुत्ता बिलाई जो होता है, कुत्ता बिलाई टाइप का जो भिखमंगा टाइप का जो व्यक्ति होता है, वो भी आठ हजार दस हजार रुपया कमा ले रहा है। तो दुनिया के कौन सा ऐसा आदमी है जो कि मात्र छह हजार रुपया महीना कमा रहा है? ऐसा एक भी आदमी आप निकाल करके हमको बता दीजिए इसके परिवार की मासिक इनकम जो है वो छह हजार रुपया से कम है। ऐसा एक भी व्यक्ति सामने जरूर आए और अगर वो व्यक्ति सामने आता है तो इस बात को भी साबित करे कि उसके अगर परिवार की इनकम महीने की छह हजार रुपया है तो वो व्यक्ति छह हजार रुपया में अपना परिवार का भरण पोषण इस महंगाई के जमाने में आखिर कैसे कर पा रहा है, जब हजार रुपए का तो सिर्फ एक गैस सिलेंडर आ रहा है और उसके बाद राशन जोड़ लीजिए, सब्जी जोड़ लीजिए, बच्चे की पढ़ाई लिखाई जोड़ लीजिए, आखिर छह हजार रुपये से कम किसकी इनकम है। वहीं दूसरा इसमें क्या कहा गया था कि आपको करेंट अकाउंट खुलवाना पड़ेगा। आजकल तो लोगों का, बहुत सारे लोगों का सेविंग अकाउंट भी नहीं है और सेविंग अकाउंट है तो कैंसल चेक माना, मांगा जाता है। कैंसल चेक जो है सो व्यक्ति कहाँ से देगा, करेंट अकाउंट। तीसरा चीज ये है कि आपको बताते चले कि इसमें यह भी कहा गया है कि आपको आय प्रमाण पत्र अंचल कार्यालय से बनवा कर देना होगा, जिसमें लिखा हुआ हो कि आपकी इनकम सालाना बहत्तर हजार से कम है और महीने के छह हजार से कम है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि अंचल कार्यालय में छियानवे हजार रुपये से कम का सालाना का तो आय प्रमाण पत्र ही नहीं बनता। अब इसमें सबसे बड़ा घोटाला क्या हुआ है उसे भी जरा जान लीजिए कि Samrat Chaudhary की पोस्ट आपको हमारे बगल में नजर आ रही होगी और इसमें Samrat Chaudhary जो है bihar के माननीय उप मुख्यमंत्री ये दावा कर रहे हैं कि पचास हजार परिवारों को इन लोगों ने दो लाख रुपए की पहली किस्त भी दे दी और ये कंप्यूटराइज जो है सो चयन हुआ है। इनका कहना है कि दरअसल सामान्य वर्ग के पाँच हजार दो सॉरी पाँच हजार सात सौ अट्ठाईस लोगों को, एससी वर्ग के बारह हजार पाँच सौ पैंसठ लोगों को, एसटी वर्ग के नौ सौ छत्तीस लोगों को और अति पिछड़ा वर्ग के सत्रह हजार सात सौ तीस लोगों को अभी तक इस योजना की पहली किस्त जारी कर दी गई है। तब सबसे पहले हमको तो लगता है कि इसमें बहुत बड़ा घोटाला किया गया है और जनता जानना चाहती है कि आखिर ये पचास हजार लोग कौन है, उनका नाम विथ एड्रेस जारी किया जाए ताकि ये पता चल सके कि Samrat Chaudhary झूठ बोल रहे हैं या सच बोल रहे हैं, क्योंकि 6000 से कम इसमें ऐसा ऐसा नियम लगा दिया गया है जिस नियम का यानी कि पात्रता को आप पूरा ही नहीं कर पाएंगे। तो आखिर ये पचास हजार लोग कौन है? क्या ये मंगल ग्रह से आए हैं जिनकी इनकम 6000 से कम है और इनको पहली किस्त भी दे दी गई है? इन्होंने लिखा है कि bihar में laghu उद्योग yojana के माध्यम से एनडीए सरकार यह सुनिश्चित कर रही है कि गरीब से गरीब परिवार भी अपना स्वरोजगार कर सके। इस योजना के पहले चरण में पचास हजार लाभुकों का चयन हुआ है और चयन प्रक्रिया में किसी भी प्रकार का पक्षपात न हो, इसका ध्यान रखते हुए एनडीए सरकार ने विशेष रूप से कंप्यूटरीकृत रेंडमाइजेशन प्रक्रिया का उपयोग किया गया है। अब जरा ये सोचने की बात है कि आखिर ये लोग कौन है जिनको पचास हजार रुपये का ये लाभ दिया गया है। अब दूसरा एक योजना है, भारत सरकार का योजना है आयुष्मान कार्ड। आयुष्मान कार्ड के तहत अगर आपके पास आयुष्मान कार्ड है तो इसका कहना है और दावा है केंद्र सरकार का कि पाँच लाख रुपए तक का इलाज मुफ्त में कराया जाएगा। तो आपको एक जानकारी देते चले कि अभी से आज से कुछ दिन पहले ही एक बड़े ही इलेक्ट्रॉनिक मीडिया चैनल पर यह खबर चलाई गई थी कि गुजरात के तमाम अस्पतालों ने आयुष्मान कार्ड पर इलाज करने से मना कर दिया है। आपके पास अगर आयुष्मान कार्ड है, आप अस्पताल में लेकर के जाइए, आपको लात मार करके आपको भगा दिया जाएगा, यानी कि आयुष्मान कार्ड का लाभ किसी को नहीं मिलता है। लेकिन इस योजना का गुणगान तो ऐसे किया जाता है कि जैसे इन लोगों ने जादू की छड़ी जनता के हाथों में थमा दी हो। वहीं एक और योजना है और एक जो योजना है उसके बारे में भी जरा जान लीजिए कि दरअसल उस योजना में कहा जाता था कि हम दरअसल महिलाएं जो धुएं से निजात दिलाने के लिए उनको गैस सिलेंडर देंगे, उनको सस्ते दामों पर उपलब्ध कराएंगे। अब उस योजना में क्या हो रहा है कि आप देख पा रहे होंगे कि गैस सिलेंडर की महंगाई कितनी बढ़ गई है। अब ये कहा जा रहा है कि महंगाई तो ऐसे ही बढ़ती रहती है। तो आपको बताते चले कि मोदी सरकार 2014 से पहले महंगाई के बदौलत ही यहाँ आई थी, सत्ता में आई थी और इन्होंने अच्छे दिन लाने का वादा किया था, दावा किया था, कहा था कि पेट्रोल, प्याज, जो भी चीज, राशन वगैरह की जो सामानें महंगी हो रही है, हमारी सरकार जब आएगी तो हम उसको सस्ता करेंगे। अभी पेट्रोल का रेट देख लीजिए, गैस सिलेंडर का देख लीजिए। वहीं भारत के माननीय गृह मंत्री, जिनको सबसे ज्यादा झूठा गृह मंत्री भी कहा जाता है, नाम है अमित शाह, वैसे लोग उनको मोटा भाई भी कहते हैं।
आज से एक साल पहले मीडिया के सामने आए थे और इन्होंने Sahara India refund portal launch किया था और कहा था कि Sahara India में जितने लोगों के पैसे फंसे हुए हैं सबको पैसा वापस किया जाएगा। और ये करना इसीलिए जरूरी भी था क्योंकि इन लोगों ने Sahara India से कई हजार करोड़ रुपए ले लिया था, सेबी के तहत ले लिया था और उस पैसे जो है वो एक तरीके से सरकार के कब्जे में था। तो सरकार के कब्जे में था और पैसा गाली कौन सुन रहा था? तो Sahara श्री सुब्रत राय इसके लिए गाली सुन रहे थे, जबकि Sahara India ने उतना पैसा सेबी को दे दिया था। अब बात आती है कि आखिर अमित शाह ने झूठ क्या बोला कि एक साल पहले इन्होंने आकर के घोषणा की कि Sahara India में जितने भी लोग का पैसा जमा है, सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि Sahara India में पैसा किसका जमा था। Sahara India में उन लोगों का पैसा जमा था, गरीब लोगों का, जो लोग मेहनत मजदूरी करते हैं या फिर आठ हजार दस हजार रुपया महीना कमाते थे। ये लोग किसी प्रकार का कोई बड़ा एलआईसी का पॉलिसी नहीं ले सकते थे, कोई बड़े बैंक में रेकरिंग डिपॉजिट नहीं कर सकते थे, कोई कहीं पे फिक्स डिपॉजिट नहीं कर सकता था, क्योंकि पाँच सौ हजार दो हजार रुपया फिक्स डिपॉजिट नहीं होता। इसलिए इन लोगों ने Sahara India में बचत खाता खुलवाया, उसमें बचत करना सीखा। पाँच सौ हजार दो हजार रुपया जिसकी जितनी औकात थी वो जमा करता था और उन गरीब लोगों के पैसे के साथ कैसे खिलवाड़ किया गया, उन लोगों के साथ कैसे वादा खिलाफी की गई, कैसे विश्वासघात किया गया कि एक साल बीतने को है और इन लोगों ने दावा और वादा किया था कि छह महीना में सारे सारे लोगों को जिनका भी जो भी निवेशक है Sahara India में, जिन लोगों ने भी निवेश किया है, सभी लोगों का पैसा छह महीना के अंदर वापस कर दिया जाएगा। लेकिन एक साल बीतने को है और इन लोगों ने अभी तक कोई भी पैसा वापस नहीं किया है। अब ये बिहारियों के लिए क्या खबर है वो इस बात को जान लीजिए कि जितने भी पार्टी है सब के सब थुकचट्टा पार्टी है। ये लोग परिवारवाद का आरोप किसी पर लगाते हैं, जबकि परिवारवाद तो हर पार्टी में है, परिवारवाद हर पार्टी में है। अगर लालू प्रसाद यादव के परिवार को देखिए तो लालू प्रसाद यादव को अपने बेटे को मुख्यमंत्री बनाना है। जीतन राम मांझी की बात अगर करते हैं तो जीतन राम मांझी को अपनी सुंदर समधिनी को विधायक बनाना था, अपने बेटे को मंत्री बनाना था। रामविलास पासवान की अगर बात कर लेते हैं तो चिराग पासवान को उन्होंने आगे बढ़ाया। अगर नीतीश सरकार में ही अगर बात कर ले तो ये जो Samrat Chaudhary जो परिवारवाद पर अक्सर जो बयान देते रहते हैं, ये शायद भूल चुके हैं कि इनके स्वर्गीय पिताजी श्री शकुनी Chaudhary मंत्री रह चुके हैं, विधायक रह चुके थे। वहीं उनकी माताजी Samrat Chaudhary की माताजी पार्वती देवी विधायक रह चुकी है। यानी कि नेता का बेटा ही नेता बनेगा, यही लोग ये लोग चरितार्थ कर रहे हैं और दूसरे को गाली देते हैं। अभी नीतीश सरकार में एक मंत्री हैं, जमुई से विधायक हैं, नाम है सुमित सिंह। उनके पिता स्वर्गीय नरेंद्र सिंह जो है वो जदयू से मंत्री रह चुके हैं। ये सब का सब जो है परिवारवाद की उपज है। या फिर विजय Chaudhary हो, इनके पिता भी मंत्री रह चुके हैं। तो तमाम पार्टियों में परिवारवाद है, लेकिन एक दूसरे से थेथरलॉजी करती है। और आप जरा देखिए कि क्या आपके माथे पर चुतिया लिखा हुआ है। आप देखेंगे आईने में तो अब आपको पता चलेगा कि आपके माथे पे ना तो चुतिया लिखा हुआ है, ना ही बेवकूफ लिखा हुआ है। लेकिन ये सारी पार्टियां आपको बनाने का भरसक प्रयास करती है। और ये इसीलिए क्योंकि इन लोगों को वोट लेना है, कभी जात के नाम पे डिवाइड करके, कभी धर्म के नाम पे डिवाइड करके। आपके शहर में, आपके गांव में, आपके प्रखंड में लोकसभा चुनाव आने वाला है। कोई भी नेता आता है तो उससे सिर्फ एक सवाल कीजिए कि हमारे गांव में, हमारे प्रदेश में, हमारे प्रखंड में, हमारे जिले में, हमारे अनुमंडल में जो उद्योग धंधे लगाएगा उसी को हम वोट करेंगे। जात के नाम पर हम वोट नहीं देंगे। जात के नाम पर हम सिर्फ अपनी बेटी बहन की जात में शादी कर सकते हैं, जात के नाम पे वोट कभी नहीं देंगे। और इन लोगों को अगर अक्ल अगर नहीं सिखाई गई तो ये लोग इसी तरीके से आप लोगों का यूज करते रहेंगे और आप लोगों को पीढ़ी दर पीढ़ी आपके पूर्वजों ने जो गलती की उसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ रहा है। एक परिवार जो जाकर के स्टैंड करता है उसमें किसी एक पीढ़ी का योगदान नहीं होता, बल्कि चार पांच पीढ़ियों का योगदान होता है। हमारे परदादा ने कुछ जमीन खरीदी, हमारे दादा ने कुछ जमीन खरीदी, हमारे चचा ने कुछ बेच लिया, हमने कुछ खरीदा। और इसमें देखिए कि इसमें अभी तक जो हमारा जो स्टैंड है या हमारा जो बैकग्राउंड है, ये सिर्फ एक पीढ़ी की मेहनत का नतीजा नहीं है, बल्कि ये चार पांच पीढ़ियों की मेहनत का नतीजा होता है। और एक पीढ़ी अगर गड़बड़ा गया तो चार पांच पीढ़ी का जो कमाया हुआ धन जो होता है वो बर्बाद हो जाता है। यानी कि अगर बाप है या उसका दादा या परदादा बड़ी मेहनत करके कोई मकान खड़ा कर दे, लेकिन अगर बाल बच्चा अगर लफाड़ अगर निकल जाए, अगर बेरोजगार अगर निकल जाए, तो उस मकान को भी बेच करके रेंट में रहने चला जाता है। चार पांच पीढ़ियों की मेहनत लगी होती है। तो आपके पूर्वजों ने गलती की कि ऐसे लोगों को, हमारे पूर्वजों ने गलती की कि ऐसे लोगों को सत्ता में लाया जो कि सिर्फ और सिर्फ अपने बाल बच्चा को बढ़ाना जानता है। तो अब समय आ गया है कि आप भी अपना बाल बच्चा के लिए सोचिए, जात के लिए मत सोचिए, क्योंकि लोग तो आज के समय में अपने भाई का भी नहीं होता है। एक इंच जमीन के लिए भाई भाई का मर्डर कर देता है, भाई भाई की हत्या हो जाती है। तो जो व्यक्ति भाई का नहीं हो सकता है, आप जात के लिए काहे सोचने के लिए जा रहे हैं? आप अपने परिवार के नहीं हो सकते हैं तो जात का क्या होगा? और जब आपके घर में नमक रोटी नहीं रहेगा, आपके घर में भोजन नहीं रहेगा, आपके सर पे छत नहीं रहेगा, तो कोई जात वाला आपको या कोई रिश्तेदार आपको मदद करने नहीं आएगा। जब आप दुख का समय आपके पास रहेगा तब आपके दुख के समय में आपका रिश्तेदार भी फोन नहीं उठाता है कि कहीं फोन करेगा तो कहीं पैसा ना मांग दे, कोई मदद ना मांग दे, इसलिए फोन तक नहीं उठाता है। तो अब समय आ गया है कि अपने लिए सोचिए, और अगर नहीं सोचिएगा और उद्योग धंधे जो भी नेता आता है, लोकसभा चुनाव है, आप सीधे कहिए कि उद्योग धंधे लगाओ तब हम तुमको वोट देंगे और नहीं तो तुम्हारा बहिष्कार करेंगे। अब सबसे बड़ी बात तो ये है कि आप ये पूछेंगे कि आखिर आप सबको मोदी को कह रहे हैं कि ये भी झूठ बोलता है, आप कह रहे हैं तेजस्वी झूठ बोलता है, तो आखिर किसको लाया जाए, आखिर किसको लाया जाए, ऑप्शन भी तो कुछ होना चाहिए। तो सबसे बड़ी बात तो ये है कि हम तमाम भारतवासियों के साथ ये मजबूरी है कि देश में सारे नेता चोर है। अब इसमें चुनना क्या होता है कि कौन कम चोर है, कम चोर कौन है उसको चुनना पड़ता है। और वही आप अपने आप अपने भविष्य को देखते हुए जो आपका भविष्य संवार सकता है उसको ही वोट करें और ये मांग जरूर करें। और जो नेता नहीं मांगे उसको झाड़ू से, आपके घर में अगर कोई पुराना झाड़ू हो तो उस झाड़ू से मार करके उसको जरूर भगाए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जुड़े रहें हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।